नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। उम्र मत पूछो उनकी जो इश्क में खोए रहते हैं, वो हर वक्त जवां रहते हैं जो मोहब्बत की आंखों में खोए रहते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। आप जितना कम बोलोगे, लोग आपको उतना ही ज्यादा सुनना चाहेंगे, और जो तुम्हें सच में चाहेगा वो तुमसे कुछ नहीं चाहेगा। अच्छा वक्त जरूर आता है, पर वक्त पर ही आता है, इसलिए आपको भी सब्र रखना होगा। जरूर वक्त आपका भी आएगा। माना दुनिया बुरी है, सब जगह धोखा ही धोखा है, लेकिन हम तो अच्छे बने, हमें किसने रोका है। आपके कर्म ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के हजारों इंसान हैं। वक्त ने फंसाया है, लेकिन परेशान नहीं हूं मैं। हालातों से हार जाऊं वो इंसान नहीं हूं मैं। इसलिए आपको भी हालातों से हारना नहीं है, बल्कि ऐसा इंसान बनिए कि जो हर हालात में जीत हासिल कर सके। संसार में केवल मनुष्य ही एकमात्र ऐसा प्राणी है जिसका जहर उसके दांतों में नहीं, बातों में होता है। जिंदगी में अपनों से बड़ों को प्रणाम करना सीखिए। कहा जाता है कि प्रणाम परिणाम बदल देता है। बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता दोस्तों। कुदरत चिड़िया को खाना जरूर देती है, मगर घोंसले में नहीं। जिंदगी की हर सुबह कुछ शर्तें लेके आती है और जिंदगी की हर शाम एक तजुर्बा दे के जाती है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है लकी जो कलर बन रहा है वो येलो कलर रहेगा और जो लकी नंबर है वो आज के लिए नंबर सात बन रहा है। तो आज ग्रहों की स्थितियां कुछ इस प्रकार कहती हैं आज आपके बारे में कि आपके व्यक्तित्व को प्रभावित बनाने के अवसर आज आपको मिलते रहेंगे, तो इसलिए अपनी पर्सनालिटी को प्लीज़ निखारिएगा। आपको मिली हुई मदद का उचित उपयोग करके आप आगे बढ़ने की कोशिश करते रहेंगे। पैसों से रिलेटेड तकलीफ को दूर करने की वजह से आज आपके अंदर नया आत्मविश्वास भी जागेगा, जो काम और बेहतरीन करवाने के लिए उपयुक्त रहेगा। यानी कि जो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता नजर आएगा और आप पहले से ज़्यादा अच्छे ढंग से काम को कंप्लीट कर पाएंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे। साथ ही आज कई लोगों को जो है थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन किसी के सहयोग से आपकी दिक्कतें दूर होगी और पुनः यानी कि दोबारा आप अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ते नजर आएंगे।
इसी के साथ ही हर चीज़ का जो है आज आपको कदर करनी पड़ेगी, हर चीज़ की भगवान की दी हुई, तो आप हमेशा कदर करते रहिए, भगवान भी जो है आप पर प्रसन्न रहेंगे। हमेशा शुक्राना ज़रूर कीजिएगा। साथ ही में आज का ग्रह गोचर आपके लिए लाभदायक स्थितियां बना भी रहा है। इस समय पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर आगे बढ़ना है, जैसे मैंने अभी बताया। साथ ही प्रतिष्ठित लोगों से मुलाकात हो सकती है, आप काफ़ी सम्मानित हो पाएंगे आज के दिन। आज आपके पर्सनालिटी में काफ़ी बदलाव लोग देखने को मिल सकते हैं लोगों को। इस समय स्वार्थ प्रवृत्ति के लोगों से ज़रा दूरी बनाकर रखिए प्लीज़। उनकी गलत सलाह आपको अपने लक्ष्य से भी भटका सकती है, इसलिए बुरी आदत वाले लोगों से प्लीज़ आप दूर रहिएगा। आज घर के बुजुर्गों की अवहेलना मत कीजिए प्लीज़, उनका आदर करें, सत्कार करें, क्योंकि उनका आशीर्वाद और सहयोग आपको मार्गदर्शन प्रदान कर सकता है। इसीलिए उनका ख्याल रखना, उनकी हर चीज़ को पूरा करना और उनका आदर करना, ये आपका कर्तव्य भी है और धर्म भी है। आज मानसिक परेशानियां आपकी काफ़ी कम हो सकती हैं। परिस्थिति के प्रति आत्मविश्वास और परिस्थिति को अपनाने के लिए की गई मन की तैयारी आपके लिए उपयुक्त रहेगी। यानी कि आज हम मन में कुछ ठानेंगे और ज़रूर करेंगे और उसकी तैयारी आप कर चुके होंगे। अपनी समस्याओं को दूर करने का नया रास्ता आज आपको मिल सकता है। अगर आपको ऐसा लगता था कि सभी दरवाजे बंद हैं और कोई भी रास्ता नहीं खुला है, लेकिन आज आपको रास्ता ज़रूर मिल पाएगा। भगवान की कृपा बनी रहेगी। आज आप कई तरह की गतिविधियों में बिजी भी रहेंगे और सामाजिक दायरा भी आपका आज बढ़ सकता है। लोगों की बातों की परवाह बिल्कुल भी मत कीजिएगा प्लीज़। खुद के कार्य को जो है आप कर रहे हैं उस पर ज़रा ध्यान केंद्रित कीजिए, वरना ये लोग जो हैं आपके ध्यान को भटका सकते हैं। आज अगर आप फोकस करेंगे तो बहुत ही उपलब्धियां हासिल कर पाएंगे। धार्मिक कार्यों में जो है आपका योगदान वो बना रहेगा। बस ध्यान रहेगा कि ज़रा सी लापरवाही आपको अपने लक्ष्य से भटका सकती है। किसी भी काम में दिक्कत आने पर घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह आज बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकती है। साथ ही में आज जो आपके साथ काम करने वाले हैं लोग हैं, उनसे आपको ढेर सारी मदद मिलती हुई नज़र आ सकती है। व्यवसाय में आज स्थान परिवर्तन की संभावनाएं बन रही है आज के दिन। टैक्स और लोन जैसे मामलों में उलझने उत्पन्न हो सकती है। प्लीज़ समय पर अपना टैक्स भरिए, इसलिए आज इन कामों को ना ही करें तो ही अच्छा है। ऑफिस में बॉस और अधिकारियों के साथ संबंध मधुर बने रहेंगे। यानी कि आज जो है आपको सोचना पड़ेगा कि टैक्स और लोन ज़रा जल्दी से कंप्लीट हो पाए तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन आज उसके लिए ठीक दिन नहीं है। कुछ ही दिनों में आप अगर ये चीज़ें करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
साथ ही में आज अपने काम के प्रति फोकस बढ़ाने की वजह से आज आपका इंटरेस्ट भी काफ़ी बढ़ता नजर आएगा। कई लोगों का स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट बढ़ता नजर आएगा आज के दिन। इस समय व्यवसाय को बढ़ाने के लिए सोचिए, अपने कॉन्टैक्ट्स बढ़ाइए। मीडिया और फोन के जरिए इंपॉर्टेंट अनुबंध मिल सकते हैं। आज नौकरी में पदोन्नति हो सकती है, यानी कि आपकी मान प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी, प्रमोशन मिल सकती है। आज जो है अपने कार्य को प्लीज़ आप पूर्ण रूप से करिए, यकीन मानिए आपको बहुत ही अच्छा लगेगा हर काम करने में। एचआर और मार्केटिंग के क्षेत्र से जो लोग जुड़े हुए हैं अपने काम को ज़रा बेहतरीन और तरीके से पेश कर पाएंगे। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी भी प्रमोशन हो सकती है। इसी के साथ ही आज जो है अगर आप बहुत ही ज़्यादा वेट कर रहे थे किसी चीज़ का, जो चीज़ आपको नहीं मिल पा रही थी, वो भी आज के दिन आपको मिल सकती है। कई लोगों की चीज़ें खोने का भी डर आज बन रहा है, जैसा कि सितारे कहते हैं। अपनी चीज़ों को ज़रा संभाल कर रखिए, स्पेशली आपके जो दस्तावेज हैं, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहे वो जॉब से जुड़े हैं, स्टडी से जुड़े हैं या फिर आपके वाहन वगैरह से जुड़े हैं, तो प्लीज़ आप उनको संभाल कर रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ की। तो लव लाइफ आज आपके बारे में कहती है कि परिवार में सुख शांति भरा माहौल बना ही रहेगा। और हाँ, वैवाहिक संबंधों में भी नज़दीकियां देखने को मिल सकती हैं। आज आपकी जो आंखें हैं किसी से दो चार हो सकती है, नैन मटक्का लगाएंगे आप, यानी कि आज आपको हमसफ़र भी मिल सकता है, यूं कहें तो। प्रेम संबंधों में किसी प्रकार के मतभेद की शंका भी नजर आ रही है। आपकी पर्सनालिटी का पॉजिटिव प्रभाव आपके पार्टनर पर हो सकता है, तो आज आपको पर्सनालिटी निखारनी चाहिए अंदर से भी और बाहर से भी। आज आपके अंदर आ रहे पॉजिटिव बदलाव का असर आपके रिलेशनशिप पर पड़ेगा। घर में भी इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है, सभी आपकी ही बातें करेंगे। घर में मेहमानों की आवाजाही लगी रहेगी, जिससे कि चहल पहल का माहौल घर में बना ही रहेगा। किसी अविवाहित व्यक्ति के विवाह संबंधित बातचीत भी चल सकती है। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य कहता है कि स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा ही रहेगा, लेकिन डायबिटीज़ वाले जो पेशेंट हैं, लोग हैं, लापरवाही प्लीज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मेडिटेशन और सैर करने में कुछ समय बिताइए, बहुत बढ़िया नतीजे देखने को मिल सकते हैं। गले की खराश तकलीफ दे सकती है, आसन करने से, योगा करने से ठीक हो सकती है। हार्मोनल जो है वो बैलेंस बनाए रखने की कोशिश करनी होगी। आपको कई बार आगाह भी किया गया है कि गले से रिलेटेड किसी भी इन्फेक्शन को गंभीरता से लें, लापरवाही बिल्कुल भी मत कीजिए। गर्म पानी का या गुनगुने पानी का सेवन करते रहिए, साथ ही में हेल्थी चीज़ें खाइए और आपकी जो सेहत है वो बढ़िया नज़र आएगी। तो अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज के लिए आपको कहता है कि आज आपको महालक्ष्मी के मंत्रों का जो है जाप दृढ़ता से और पूरे निश्चय और बहुत ही श्रद्धा से करना चाहिए। अगर हो सके तो आप महालक्ष्मी चालीसा भी पढ़ सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो कोई भी अगर आपको नौकरी में, बिजनेस में, कैरियर में तकलीफ आ रही है तो वो सारे की सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपकी दूर होती चली जाएंगी। तो ये आसान सा उपाय प्लीज़ आप ज़रूर कीजिएगा।
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।